गुड आफ्टरनून फ्रेंड्स, आप पढ़ रहे हैं पावर पॉइंट स्टडी। इसमें आप पढ़ेंगे Lucent. इसमें Lucent में कौन सा भाग पढ़ेंगे? Lucent में भाग पढ़ेंगे 22। फ्रेंड्स, वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। जो भी आपको वीडियो में दिक्कत हो रही हो तो आप बता सकते हैं, या जो भी कंटेंट में आपको प्रॉब्लम हो तो आप लोग बता सकते हैं। किसी प्रकार की कंटेंट या कंटेंट से अन एनी अदर प्रॉब्लम के लिए हम आपका सॉल्यूशन कर सकते हैं इस पढ़ाई को लेकर, सिर्फ ऑन एनी अदर कोई सॉल्यूशन नहीं है इसमें। हम पढ़ रहे थे भाग 21 में पढ़ रहे थे मगध राज का उदय, जिसमें हमने पढ़ा था शिशुनाग वंश के बारे में। अब हम पढ़ेंगे नंद वंश के बारे में। किसके बारे में? नंद वंश के बारे में। नंद वंश के बारे में हम क्या करेंगे, पूरा पढ़ेंगे कि नंद वंश में कौन कौन सी राजा आए या किसके इसके फाउंडर कौन थे, ठीक है। मगर दोस्तों, आप लोगों के वीडियो को लाइक और शेयर और कमेंट करना और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को आप जोड़ो, क्योंकि कंटेंट जितना ज़्यादा होगा, कंटेंट जितना ज़्यादा शेयर होगा उतनी अच्छी वीडियो आपको मिलेगी, ठीक है फ्रेंड्स। अब हम पढ़ेंगे नंद वंश के बारे में। इसके फाउंडर कौन थे? फाउंडर किसके? नंद वंश के फाउंडर कौन थे? नंद वंश के फाउंडर के रूप में कौन कार्य कर रहा था? महापद्मानंद। कौन? महापद्मानंद। कौन थे इसके फाउंडर के रूप में थे? और इनके बारे में बहुत अच्छी, तो नंदवंश के बारे में क्या हुआ था, नंदवंश का गठन हुआ था, जिसके बारे में, जिसके फाउंडर कौन थे? महा महापद्मानंद थे, ठीक है। इनको, इनके बारे में बताया जाता है पुराणों, किसमें? पुराणों, पुराण और जैन साहित्य में, पुराण और जैन साहित्य में यह बताया गया कि जो महापद्मानंद थे ये गैर क्षत्रिय थे। कौन थे? गैर क्षत्रिय। महापद्मानंद कौन थे? जैन और पुराणों के अनुसार, जैन पुराण और जैन साहित्य के अनुसार, ठीक है, जैन साहित्य के अनुसार ये कौन थे? गैर क्षत्रिय थे। कौन थे? महापद्मानंद क्या थे? गैर क्षत्रिय थे, ठीक है। इसके बारे में बताया जाता है। एक नाई की जाति थी। ये किसकी, कौन सी जाति से संबंध रखते थे? ये ज, इनकी जाति कौन सी थी? इनकी जाति थी, मतलब कि आपको कंटेंट में छोटी से छोटी भी आपकी कोई कहीं ना कहीं वो होगी ना, तो वो भी इसमें बताया जाएगा, सर्च हर चीज़। ये कौन सी नाई जाति से संबंधित थे? ये कौन थे? एक नाई थे जो कि इससे संबंधित रखते थे।
और ये एकमात्र ऐसे फाउंड, एकमात्र ऐसे थे, ठीक है, यह एकमात्र ऐसे थे, ऐसे थे जिन्होंने क्या किया था, जिन्होंने क्षत्रियों का नाश किया था। किसने, इन्होंने क्या किया था, क्षत्रियों का नाश किया था। मतलब इन्होंने सबसे ज़्यादा क्षत्रियों को नाश करने वाला माना गया क्योंकि इन्होंने पूरी तरह से क्षत्रियों को मिटा दिया था, इसलिए इनको एक राठ, इसलिए इनको क्या कहा गया, इसलिए इनको एक राठ, एक राठ और सर्वे सर्वेक्षत्रा नंत्रक, सर्वेक्ष, सर्वेक्ष अंतरक के रूप में इनका नाम गया। ये द्वितीय क्या थे, ये द्वितीय पशुपतिनाथ की उपाधि इन्होंने किस ग्रहण की थी, क्या की थी इन्होंने, द्वितीय पशुपतिनाथ की उपाधि ग्रहण की, ठीक है। ये एक ऐसे बंदे थे जिन्होंने क्या किया था ना, द्वितीय बार क्या किया था, पशुपति की नाथ, पशुपतिनाथ की उपाधि ग्रहण की थी। और इनके, इनके द्वारा इन्होंने क्या किया था, कलिंग का, कलिंग को जीता इन्होंने। किसको, कलिंग को जीता। इनके द्वारा कलिंग को जीता गया और विद्रोहियों और विद्रोही कौशल राज्य का दमन किया। विद्रोही कौशल राज्य का क्या किया था इन्होंने, दमन किया था। ये एक ऐसे राजा थे किस, जिसने क्या किया था, कलिंग को, ये कलिंगा को जीता था और इन्होंने क्या किया था, कौशल को, कौशल राज्य को दमन किया था। मतलब इस तरह इस राज्य को पूरी तरह से मिटा दिया था। इसके बाद इनका एक तरीके से लास्ट पॉइंट के रूप में क्या होता है, इसके बाद इन, इनके मतलब ज़्यादा कुछ नहीं दिया, इनके जो भी राजा थे वो कि निरंकुश टाइप से थे, तो इसमें कुछ ज़्यादा वो नहीं दिया गया कि मतलब क्या इन्होंने इनके बारे में। इसके बाद कौन आए, इसके बाद नंद वंश में कौन आया, मतलब जो जिसके मतलब जिसके बारे में चर्चा, और भी राजा एक आध, उनको कोई ज़्यादा महत्व नहीं है, मगर इसके बाद कौन आए, इसके नंद वंश के अंतिम राजा, इसके अंतिम राजा, अंतिम राजा कौन थे? इसके अंतिम राजा थे धनानंद। क्या नंद वंश के कौन अंतिम राजा कौन थे? धनानंद। धनानंद, जिनका सर्वाधिक इसमें क्या है, उपयोग है, ठीक है। इनके क्या थे, इनके सेनापति कौन थे? इनके एक सेनापति थे, इनके एक सेनापति और आमात्य, जिनके शिखर मतलब जिनके कंधों पर पूरा राज्य टिका हुआ था, जिनके द्वारा ही हर चीज़ का मतलब जे ऑर्डर देते थे ये लोग इस चीज़ को क्या करते, एक तरीके से पास करते थे, मतलब इसको होना ही है, ठीक है। इनके सेनापति के रूप में कौन था? भट्टाल साल, भट्टसाल कौन थे इनके सेनापति थे। और सकटार, सकटार और राक्षस क्या थे इनके? राक्षस और सटार, सकटार इनके क्या थे? आमात्य थे। इनके यहाँ आमात्य चलते जो साक्टर और क्या थे ये थे, आमात्य थे इनके, ठीक है। यह सबसे, यह अत्यधिक, यह अत्यधिक धनी राज्य एवं विशाल, ठीक है। इनका क्या था, एक राज्य अत्यधिक धनी और सेना के विशाल सेना के लिए प्रख्यात था। विशाल सेना के लिए क्या था? प्रख्यात था। मतलब एक तरीके से इनके बारे में बताया जाता है, विशाल सेना के लिए क्या थे? प्रख्यात थे। इनका राज्य किसके लिए? यह अत्यधिक धनी धनी राज्य था और विशाल सेना के लिए ये प्रख्यात थे। मतलब सेना के लिए, मतलब दूर दूर तक इनकी सेना के चर्चे हुए थे। इन्हीं के समय में, कौन से नंद वंश, धनानंद के समय में कौन आया था भारत में? भारत में धनानंद के समय में ही कौन आया था? सिकंदर का आगमन।
किसका? धनानंद के समय भी क्या हुआ था? सिकंदर का आना हुआ था। मतलब इसके समकालीन राजा कौन थे? जब सिकंदर आया था इसके समकालीन राजा थे धनानंद, जिसके बारे में आपको बता दिया गया। इन्होंने नंद वंश ने, नंद वंश में क्या हुआ? नंद वंश के अंतिम राजा क्यों थे? धनानंद ने क्या किया था? इनके एक राज्यसभा में, इनकी राज्यसभा में एक वो थे, क्या बोलते हैं, पंडित होते ना, पंडित लोगों में एक राज्यसभा में इनके क्या थे? चाणक्य थे, जो कि राज्यसभा में इनके साथ रहते थे। उनके चाणक्य का इन्होंने क्या किया था? इनको जलील किया था चाणक्य को, एक तरीके से पूरी तरह से जलील किया था कि आप मतलब इतने वो नहीं हो फलाना ढिकाना, किसी बात को लेके इन्होंने अपनी अपनी सभा में किसका, चाणक्य का क्या किया था, इसको उनको जलील किया था, जिसके लिए चाणक्य ने यह शपथ ली थी कि हम आपको नंदवंश को हम समाप्त कर देंगे। इसलिए धनानंद ने धनानंद ने इस चीज़ को मजाक में लिया और और नंदवंश का विनाश के रूप में, नंदवंश का विनाश, ठीक है, नंदवंश का विनाश किसने किया? नंदवंश का विनाश इन्हीं के, इन्हीं के मतलब जो पंडित वो थे ना जिनका विरोध किया था, चाणक्य, चाणक्य एवं चंद्रगुप्त मौर्य, चंद्रगुप्त मौर्य के द्वारा इसका क्या किया गया, एक तरीके से इनका विनाश किया गया, इनका विनाश किया गया। चंद्रगुप्त का क्या किया, चंद्रगुप्त ने इनका क्या किया, विनाश किया। और ये नंदवंश में जो राजा थे वो किस किस उससे संबंध रखते थे? ये ये कौन थे नंदवंश में क्या रखते थे ये? कुछ एक, कुछ एक, एक कोई जनजाति, कुछ एक गैर क्षत्रिय, क्या था, कुछ एक गैर क्षत्रिय राजवंश में से एक था। इनके बारे में जो लास्ट पॉइंट रह गए हैं कि ये कुछ एक क्षत्रिय, क्षत्रिय कुछ एक गैर क्षत्रिय राजवंश में से यह एक था। ये नंदवंश ने, नंदवंश को भारत का क्या है, नंदवंश को, सॉरी, नंदों को भारत का पहला, नंदों को भारत का पहला साम्राज्य निर्माता माना, साम्राज्य निर्माता निर्माताओं की संज्ञा मिली। मतलब एक सबसे बड़े राज्य की, सबसे बड़े राज्य निर्माता के रूप में इनको संज्ञा मिली। किसको? नंद वंश को इसकी संज्ञा मिली है। अब इसमें एक, एक पोर्शन है कि इसी के समय जब सिकंदर आया था तो सिकंदर का इसमें एक पोर्शन है जिसको हम भाग संख्या किसमें कराएंगे, ये हो गया इसमें नंदवंश पूरा खत्म। चंद्रगुप्त मौर्य ने इसका क्या किया था, एक तरीके से इसके बारे में बता दिया गया आपको। चंद्रगुप्त मौर्य और उनके चाणक्य, चाणक्य इनके गुरु थे, किसके? चंद्रगुप्त मौर्य के। इनके लास्ट अगली वाली कक्षा में बताया जाएगा। अब जो सिकंदर का इसमें आगमन है, समकालीन इनके कौन थे? नंदवंश के नंदवंश के शासक कौन थे? धनानंद थे। उनके बारे में अपन लोग दूसरी वाली उसमें टॉपिक में पढ़ते हैं, ठीक है। आपको हर हर टाइम मतलब छः बजे आपको क्लास मिल जाएगी, ठीक है। हर फ्रेंड्स वीडियो को लाइक शेयर और कमेंट करना ना भूलें।